पेरेशूट धीरे धीरे नीचे क्यों उतरता है? चलिए इसके पीछे का कारण जानते हैं। पेरेशूट का आविश्कार लगभग उसी समय में हुआ था जब गुबारों के आविश्कार हुआ था। पहली बार पेरेशूट का प्रदर्शन 1783 में एक फ्रांसिस नागरीक लुई सेवस्तिन लेनलमन ने किया था। तब से लेकर अब तक पेरेशूट के शरूप और इसके डिजाइन में काफी परिवर्तन आ चुगा है। अब अलग-अलग जरूप को ध्यान में रखते हुए अलग-अलग प्रकार के पेरेशूट पनाये जाने लगे हैं। पेरेशूट का प्रमुख उपयोग उच्चाई वाले स्तानों या हवाई जाज से यक्कियों तथा सामान को सुरक्षित जमिन पर उतरने के लिए किया जाता है। आईएं देखते हैं कि पेरेशूट कैसे काम करता है। गिरती हुई चीज पर दो वल एक साथ काम करते हैं। प्रित्वी का गुरुत्ता कर्शन बल और दुसरा है हवा का प्रतिरोध बल। गुर्ता करसंद वल उस बस्तु को तेजी से निच्छे की तरफ खिशता है और हवा का प्रतिरोत वल उसे गिरने से रोकता है गिरने वाली चीच का वेक बढ़ने से हवा का प्रतिरोत भी बढ़ता जाता है उससे गिरते हुई वस्तु उस बेक तक महुच जाती है जिसे स्तीर अंतिम बेक आ जाता है वस्तु स्तीर हो जाती है और गिरना रुख जाता है पेरेशूट की छतरी काफी वड़ी होती है इसलिए हवा का प्रतिरोध बढ़ जाता है और गिरने वाली वस्तु काफी धीरे ध जीरे नीचे उतरता है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और आप कहां से वीडियो देख रहे हो कॉमेंट में जरूर बताना ऐसे ही मज़ेदार फैक्ट्स जानने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना थेंक्स पर फाचीं